हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है चंदन, एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो है अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके किसी भी पर्सन को ईमेल भेज सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप ईमेल भेजना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके तो यह वीडियो आपके लिए है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पे आना है और वहाँ पर जीमेल का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है। यदि आपके फ़ोन में यह एप्लीकेशन नहीं है तो आपको सिंपल ही गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और आपको सर्च बार में जीमेल लिखकर टाइप करना है और आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। फाइनली इंस्टॉल होने के बाद जो है आपको सिंपल ही इस वाले एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही ओपन कीजिएगा तो आपके सामने जो है जीमेल का कुछ इस प्रकार से इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। आप यहाँ पे बगल में देखेंगे तो आपका प्रोफाइल पिक्चर दिखेगा। यदि आपको अपने ईमेल में प्रोफाइल पिक्चर लगाना नहीं आता है तो मैंने उस पर एक वीडियो बना दिया है जिसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फाइनली जो है आपको क्या करना है, आपके सामने जो है यदि आप नीचे की ओर देखेंगे तो कंपोज का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल ही क्या करना है, इस कंपोज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने जो है एक नया विंडो खुलकर आएगा। आपको जस्ट ऊपर में यदि आप देखेंगे तो फ्रॉम में आपका ईमेल जो है ऑटोमेटिक लिख कर चला जाएगा और जस्ट उसके बाद जो है नीचे आप देखेंगे तो आपको टू लिखेगा और उसके नीचे सब्जेक्ट और कंपोज ईमेल। सिंपली जो है टू का यहाँ पे टू में हम जो है जिस पर्सन को जो है हम ईमेल भेजना चाहते हैं उसका ईमेल आईडी यहाँ पे हम लोग टू में टाइप करेंगे और जस्ट सब्जेक्ट में सब्जेक्ट में जो है आप उस पर्सन का जो है ईमेल भेजना चाहते हैं उस ईमेल का मेन टॉपिक जो है आपका क्या है, आपको मेन टॉपिक जो होता है उसको आपको सब्जेक्ट में टाइप करना है और जस्ट नीचे ही आपको कंपोज ईमेल है और आपको अब फाइनली जो है आपको पूरा ईमेल लिखना है। तो इसे अच्छे से समझने के लिए चलिए मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। तो मैं अपने नोट्स को ओपन कर लेता हूँ और फाइनली जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया कि वहाँ पे टू में जो है आपको ईमेल देना है। तो आप मान लीजिए कि यह एक ईमेल आईडी है, आपको टू में यहाँ पे जो है इस ईमेल आईडी को टाइप कर देना है टू में और सब्जेक्ट में जो है आप यहाँ से टाइप कर सकते हैं मेरी मदद कीजिए, यानी कि मैं ईमेल भेज रहा हूँ इस बंदे के पास जो है मुझे कुछ हेल्प चाहिए, तो मैं सब्जेक्ट में लिखूँगा मेरी मदद कीजिए। और फाइनली जो है नीचे की ओर जो है यहाँ पे दिया है कंपोज ईमेल, तो कंपोज ईमेल में जो है मैं फाइनली जो है यहाँ पे नीचे जो है मैंने लिखा हूँ कि मेरा नाम यह है, मैं यूट्यूब पर पिछले कई सालों से वीडियो बना रहा हूँ। मेरे चैनल पे चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर जो है कंप्लीट हो गया है। मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कैसे करें, तो यह जो है मेरा प्रॉब्लम है। तो मैं जो हूँ इस बंदे को पर्सनली जो है मैंने ईमेल करना चाहता हूँ। तो देखिए अब आपको इन सभी को देखिए आपको क्या करना है, आपको अपने ईमेल में जो है जैसे यहाँ पे फिल कर लेना है। तो चलिए मैं इन सभी को फटाफट जो है फिल कर लेता हूँ और आगे आपको बताता हूँ। फाइनली जो है आपको पूरी डिटेल्स फिल करने के बाद जो है आप ऊपर की ओर देखेंगे तो तीन ऑप्शन दिखेगा। आइए इन तीनों ऑप्शन का क्या-क्या काम होता है मैं आपको बताता हूँ। यदि आप जो है अपने ईमेल में किसी फ़ोटो को इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप जो है यहाँ से फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप फ़ोटो को इंसर्ट जो है कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे जो है हम अपने ईमेल में फ़ोटो को इंसर्ट करेंगे। तो आपको क्या करना है, सिंपल नहीं इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने जो है दो ऑप्शंस खुलकर आएगा, अटैच फाइल और इंसर्ट फ्रॉम ड्राइव। यदि आपका जो पिक्चर है वह आपके गैलरी में है तो आप पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यदि आपका पिक्चर जो है आपका ड्राइव में है तो आप दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो हमारा पिक्चर जो है मेरे गैलरी में है तो मैं सिंपल ही गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से जो है आप कोई भी पिक्चर जो है इंसर्ट कर ले। सिंपल नहीं आप उस पिक्चर को सिलेक्ट करें और सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें तो आप देख सकते हैं कि नीचे की ओर जो है हमारा पिक्चर जो है यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे पिक्चर जो है हमारा आ चुका है। अब आपको क्या करना है, सिंपल नहीं ऊपर की ओर यहाँ पे है फॉरवर्ड का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपका ईमेल जो है सेंड हो जाएगा। चेक करना चाहते हैं तो फाइनली जो है आपको अपना ईमेल ओपन करना है और सबसे ऊपर में थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपके सामने जो है ढेर सारी ऑप्शंस दिखेंगी। आपको उन सभी ऑप्शंस में से आपको सेंट वाले ऑप्शन पे चले वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप देख पाएंगे कि अभी तक आपने कितने ईमेल सेंड किए हैं वह सभी जो है यहाँ पे शो होने लगेगा।
आना है।
होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। यदि आपका कोई प्रश्न हो तो नीचे कमेंट करें, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस जो हैं आपके लिए लेकर आते रहते हैं।